इसने अपना ही एक वर्ल्ड इमेजिन कर लिया था, जिसमें अलग लैंग्वेज था, अलग करेंसी थी, अलग लॉज थे। इसके इमेजिन वर्ल्ड का यही सबसे बड़ा आदमी था। अपने इस इमेजिन वर्ल्ड का वो किंग था। लेकिन जैसे जैसे वो लोग इस डायरी को पढ़ने लगे और आगे बढ़ने लगे इसके स्टोरी में, वैसे वैसे उसकी जो डायरी है वो काफ़ी डार्क होने लगी। हे हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मृण्मय, द dark talks के एक और एपिसोड में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज की जो हमारी कहानी है वो है हमारे पड़ोसी मुल्क चाइना से। ये एक Serial Killer की कहानी है और इस कहानी में जो Serial Killer है वो चाइना का एक बहुत ही बड़ा, बहुत ही ग्रूसम Serial Killer है। इस आदमी का नाम है Yang Xinhai और इसने 1999 से लेकर 2003 के बीच, यानी कि सिर्फ 4 सालों में 67 मर्डर्स कर दिए थे और 17 औरतों का इसने आरएपी किया था। 2003 में इसको पकड़ लिया गया था और 2004 में ही, यानी कि सिर्फ एक साल बाद इसको मौत की सजा दे दी गई थी। एक फायरिंग स्क्वाड से इसके सर के पीछे गोली मारकर इसको मौत दी गई थी। ये जब अपने क्राइम्स कर रहा था उस समय इसके क्राइम्स इतने ज़्यादा फेमस हो गए थे, इतने ज़्यादा डेडली थे कि चाइनीज मीडिया ने इसको द मॉन्स्टर किलर का नाम दिया था। और बहुत लोग कहते हैं कि he is the most prolific serial killer in China, यानी कि चाइना के हिस्ट्री में ये सबसे बड़ा Serial Killer है और इसने सबसे ज़्यादा लोगों का खून किया है। तो चलिए दोस्तों, इस कहानी की शुरुआत करते हैं। शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि इस तरह की डार्क और मिस्टीरियस कहानियां आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलती रहती है। दोस्तों, किसी भी Serial Killer की कहानी शुरू करने से पहले उसके बचपन के बारे में, उसके अर्ली लाइफ के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए अभी हम वो सुनते हैं कि ये कौन था, कहाँ पे पैदा हुआ था। Yang Xinhai का जन्म 1968 में हुआ था। जैसे हमारे यहाँ स्टेट्स होते हैं उसी तरह से चाइना में प्रोविंसेस होती है और चाइना का एक प्रोविंस है हिनान प्रोविंस। इसी हिनान प्रोविंस में एक काउंटी है, मतलब एक छोटा सा टाउन है जिसका नाम है जेंगयांग, और इसी छोटे से टाउन में Yang Xinhai का जन्म हुआ था। जिस जगह पर यह पैदा हुआ था, जहाँ पर इसका पूरा परिवार रहता था, वो एक बस्ती जैसा इलाका था जहाँ सभी के सभी गरीब थे। लेकिन दोस्तों, इस पूरे इस गरीब बस्ती में इसका जो परिवार था यांग का, वो सबसे ज़्यादा गरीब था। सोचिए, एक गरीब लोगों की बस्ती, उसमें भी ये सबसे गरीब परिवार। तो जैसे हर गरीब इंसान के लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल होता है, बहुत ज़्यादा डिसरेस्पेक्ट होता है, उसी तरह से बचपन से इसने भी ये सब देखा था। बहुत ज़्यादा मेहनत करना, हार्डशिप, और इसको और इसके परिवार वालों को दूसरे लोग अच्छी तरह से ट्रीट नहीं करते थे। लेकिन दोस्तों, इसके पेरेंट्स ने कहा था कि जब ये छोटा था, स्कूल वगैरह जाता था, तब ये एक बहुत ही ब्राइट लड़का था। हाँ, ये एक इंट्रोवर्ट था, बहुत ही खतरनाक इंट्रोवर्ट था। ये किसी से भी बात बात नहीं करता था, इसका कोई भी फ्रेंड नहीं था। लेकिन ये काफ़ी एक क्रिएटिव लड़का था और बचपन से ही पढ़ाई लिखाई में इसका इंटरेस्ट था और सबसे ज़्यादा इसका इंटरेस्ट था कहानी लिखने पर। अ, वो अपनी एक डायरी में बहुत सारी कहानियाँ लिखता था लेकिन वो किसी को वो दिखाता नहीं था। लेकिन दोस्तों इसका एक डार्क साइड भी था। वो जो डायरी थी जिसमें ये अपनी कहानियां लिखता था, उस डायरी को एक दिन इसके पेरेंट्स मतलब ढूंढ लेते हैं और उसमें पढ़ते हैं कि उनके बेटे ने क्या लिखा है। पहले तो जो कुछ लिखा हुआ था वो सब पढ़कर इसके पेरेंट्स काफी खुश होते थे, क्योंकि उसमें काफी क्रिएटिव बातें लिखी थी। वो बातें ऐसी थी दोस्तों कि इसने अपना ही एक वर्ल्ड इमेजिन कर लिया था, जिसमें अलग लैंग्वेज था, अलग करेंसी थी, अलग लॉज थे और इस पूरे वर्ल्ड का, इसके इमेजिन वर्ल्ड का यही सबसे बड़ा आदमी था। अपने इस इमेजिन वर्ल्ड का वो किंग था। लेकिन जैसे जैसे वो लोग इस डायरी को पढ़ने लगे और आगे बढ़ने लगे इसके स्टोरी में, वैसे वैसे उसकी जो डायरी है वो काफी डार्क होने लगी। उसमें आगे चलकर मर्डर्स के स्टोरीज आने लगे। वो कहानी ऐसी थी कि वो इमेजिन करता था कि वो इस तरह से murder करेगा और murder करके वो बच जाएगा, पुलिस को कैसे चकमा देगा, इस तरह की बातें उसने लिखी हुई थी। और ये सब देखकर उसके पेरेंट्स काफ़ी घबरा गए। लेकिन उसके पेरेंट्स ने कभी उसको इस चीज़ को लेकर कन्फ्रंट नहीं किया। और जब वो ये डायरी लिख रहा था दोस्तों, वो तो काफ़ी छोटा था, एक टीनेजर था। अब दोस्तों जैसे तैसे इसकी लाइफ आगे बढ़ती रहती है, लेकिन जब ये सत्रह साल का हुआ तो इसने स्कूल छोड़ दिया, ड्रॉप आउट कर दिया। और उस समय उसके और उसके घर वालों के बीच का जो रिलेशनशिप था वो काफ़ी ख़राब हो चुका था। तो स्कूल के साथ साथ उसने अपना घर भी छोड़ दिया और वो एक दिन घर से भागकर चला गया। घर से भागने के बाद वो एक ड्रिफ्टर बन गया दोस्तों, यानी कि यहाँ वहाँ वो घूमता रहता चाइना के अलग अलग जगह में, कभी बस में चढ़कर, कभी ट्रेन में चढ़कर, और वो भी बिना टिकट के। यहाँ वहाँ वो जाता और बहुत ही छोटे मोटे काम करके कुछ करके वो अपना पेट पाल रहा था। अब अपना पेट पालने के लिए उसने लेबर का काम करना शुरू कर दिया और जो रेलवे लाइंस थी उसके आसपास वो लेबर का काम करता। लेकिन दोस्तों इसकी इच्छाएं बहुत थी, इसको पैसे चाहिए थे और एक गरीब आदमी कैसे इतनी ज़्यादा पैसे कमा लेगा, जो लग्जरीज है इस दुनिया की वो कैसे खरीद लेगा। तो उसके लिए इसने आसान रास्ता अपनाया, ये एक चोर बन गया। ये बहुत ज़्यादा चोरी करने लगा था। पहले तो सिर्फ चोरी करता था खाने के लिए, लेकिन बाद में इसको इस चीज़ में मज़ा आने लगा। यानी कि इसका जो क्रिमिनल हिस्ट्री है वो इसके टीनेज लाइफ से शुरू हो गया था। ये काफ़ी सारी चोरियां करने लगा था। दोस्तों ठीक से डेट याद नहीं है, लेकिन 1988 या 1991 के बीच ये चोरी के crime में एक बार पकड़ा गया था और उसको फिर दो साल लेबर कैंप्स में रहने की सज़ा मिली थी। लेबर कैंप्स मतलब दोस्तों जेल ही समझ लीजिए, लेकिन वहाँ पर बहुत ही हार्ड वर्क करना पड़ता है। मतलब वर्ल्ड वार टू के टाइम में इस तरह के लेबर कैंप्स बहुत ही फेमस थे। फिर दो साल जेल में रहने के बाद, मतलब लेबर कैंप्स में रहने के बाद, वो वापस सोसाइटी में आया, लेकिन उसके पास कोई भी स्किल्स नहीं थे जिससे वो अपना गुजारा कर सके। तो फिर से उसे उसी crime के पाथ पर चलना पड़ा, यानी कि चोरी। और वो चोरी करता और अपना पालन पोषण कर रहा था। लेकिन 1996 में फिर से दोबारा उसको जेल हो गई थी चोरी के crime में। 1996 में ही पुलिस ने उसको एक बार पकड़ा था। वो एक लड़की के ऊपर आरएपी अटेम्प्ट कर रहा था और तभी पुलिस ने उसको पकड़ा था।
तो चोरी और इस आरएपी के लिए उसको पाँच साल जेल की सज़ा हुई। लेकिन दोस्तों, वो पूरे पाँच साल जेल में नहीं रहा। अच्छे व्यवहार के कारण उसको 1999 में छोड़ दिया गया जेल से और ये जेल वालों की एक बहुत बड़ी गलती साबित हुई। उनको लगा था कि ये सुधर गया है, लेकिन इसका तो crime स्प्री, जो असली crime स्प्री है, वो तो अभी तक शुरू भी नहीं हुआ है। अब दोस्तों 99 में जेल से छूटने के बाद ये रियल वर्ल्ड में आया और इसके लाइफ में वो एक पॉजिटिव टाइम था, क्योंकि वो एक लड़की से बहुत प्यार करता था और वो लड़की भी उससे बहुत प्यार करती थी। मतलब वो लड़की इसकी गर्लफ्रेंड थी और इन दोनों का रिलेशनशिप बहुत ही अच्छा जा रहा था। लेकिन एक दिन क्या हुआ कि इसका जो पास था, यानी कि ये एक मुजरिम है और इसने आरएपी भी अटेम्प्ट किया है एक लड़की के ऊपर, तो इन सब चीज़ों के बारे में उसकी गर्लफ्रेंड को पहले नहीं पता था, इसने भी नहीं बताया था, लेकिन उसको कहीं से मालूम चल गया और जैसे ही उसको मालूम चला उसने इसके साथ ब्रेकअप कर लिया। मतलब ऑब्वियसली कौन लड़की नहीं करेगी। तो ये जो ब्रेकअप था ये यंग सहन नहीं कर पाया और पहले से ही वो थोड़ा सा साइको तो था ही, और इसके साथ जो ये ब्रेकअप हो गया तो उसका दिमाग एकदम हिल गया और वो पागलों जैसा बिहेव करने लगा। उसके दिमाग में इस सोसाइटी और लोगों के लिए नफरत तो थी ही, और इस ब्रेकअप के बाद अब वो नफरत बहुत ही खतरनाक रेज में बदल गई थी। इसको जानने वाले कई लोग कहते हैं कि इसने जो इतने सारे मर्डर्स कर दिए उसकी वजह एक्चुअली ये ब्रेकअप ही है। अब दोस्तों, जैसा कि मैंने इंट्रो में बताया कि 1999 से 2003 के बीच Yang Xinhai ने 67 लोगों का खून किया और 17 औरतों का आरएपी किया। ये बहुत ही स्मार्टली खून करता था और इसको पूरा पता था जो इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस होता है कि ये खून करके कैसे बचना है। तो वो अपना कोई एक सेट मोडस ऑपरेंडी नहीं रखता। जिन लोगों को नहीं पता मैं बता दूं, मोडस ऑपरेंडी मतलब हर serial killer एक उसका एक अपना यूनिक स्टाइल होता है खून करने का। जैसे अगर कोई चाकू से खून करता है तो वो हर विक्टिम को ज़्यादातर चाकू से ही खून करेगा, या फिर खून करने का स्टाइल वैसा होगा क्योंकि वो एक इंस्टिंक्ट होता है उसका। लेकिन ये Yang Xinhai ऐसा नहीं था। उसको पता था कि अगर वो कोई पैटर्न में काम करेगा तो पुलिस वालों को एक ना एक दिन ये पकड़ा जाएगा। इसीलिए वो क्या करता था, वो पुलिस वालों को गुमराह करने के लिए अलग-अलग चीज़ों से खून करता था। कभी चाकू से, कभी हथौड़े से, कभी गला दबाकर या कोई रस्सी वगैरह से। और वो अपना शिकार ऐसे चुनता कि वो शहरों में नहीं बल्कि ज़्यादातर गाँव में खून करता, अपना शिकार खोजता। जो चाइना के गाँव वगैरह है वहाँ पर बहुत ही कम मतलब हाउसेस होते हैं, तो इस तरह से थोड़ा बहुत वो रेकी करता, देखता दूर से कि कौन क्या कर रहा है। और अगर वो अपना एक टारगेट सेट कर लेता एक घर, तो उस घर के अंदर वो पहले जाता और वहाँ पर जितने भी लोग थे, जितने भी मर्द थे, पहले उनका खून करता और जो औरतें थी उनका वो आरएपी करता, फिर उनको भी मार डालता। और या तो वो उनको जला देता या फिर कभी-कभी पूरे घर को ही जला देता। और खून करने के लिए वही हथौड़ा, फिर चाकू या फिर गला दबा कर उनका खून करता। खून करने के बाद वो क्या करता था, वो पूरे घर को साफ कर देता था ताकि कोई भी फिंगरप्रिंट या इस तरह के निशान ना मिले।
और खून करते वक्त वो हैंड ग्लव्स भी पहनता था और वो काफ़ी बड़े बड़े कपड़े पहनता था, पता नहीं क्यों, मतलब पुलिस को गुमराह करने के लिए। और वो बड़े जूते भी पहनता था ताकि कभी अगर वो पकड़ा भी जाए तो वो ये साबित ना हो, पुलिस सोचे कि कोई बड़ा शू का साइज वाला ही ये कर रहा होगा। तो इस तरह के कुछ आइडियाज़ वो अपनाता था ताकि पुलिस का शक उसके ऊपर ना जाए। अब दोस्तों उसने इतने सारे खून किए, लेकिन जो सबसे खतरनाक, सबसे डेडली जो उसने murder किया वो था जेनवे फैमिली का। चाइना के हिनान प्रोविंस में ही एक गांव है लियूजेंग करके। तो एक दिन वो शिकार की तलाश में उस गांव में गया और वहाँ पर लियू जेनवे करके एक आदमी था, उसका पूरा परिवार था एक घर पर। मतलब आप इमेजिन कीजिए अपने दिमाग में कि कुछ ही घर है, वो भी दूर दूर है, और गांव का तो माहौल आपको पता ही है कि रात होते ही कितना शांत, कितना अंधेरा हो जाता है। तो वो चुपके से इस जेनवे फैमिली के घर में घुस जाता है और घर के अंदर जो लियू जेनवे है वो होता है उसकी माँ, उसकी एक प्रेग्नेंट बीवी और एक लड़का और एक लड़की, उसके बच्चे थे। तो वो सभी के सभी को हथौड़ा मारकर मार डालता है। बहुत ही मतलब ब्लडी सीन हो जाता है। लेकिन जो लियू जेनवे की पत्नी थी दोस्तों, जो प्रेग्नेंट थी, उसने उसके ऊपर हमला किया, उसका आरएपी किया एक प्रेग्नेंट महिला का, और उसके बाद उस महिला को भी बुरी तरह से मारा। लेकिन इतना मारने के बाद भी वो महिला बच गई थी। फिर जब दूसरे दिन पुलिस वगैरह आए तो उस महिला को हॉस्पिटल लेके जाया गया और उस महिला ने, ये 2002 की बात है, उस महिला ने इस आदमी का, मतलब इस serial killer का पूरा विवरण दिया और जो स्केच वगैरह बनाते हैं उस तरह का भी। लेकिन फिर भी पुलिस इसको नहीं पकड़ पाई क्योंकि वो तो वहाँ से बहुत दूर जा चुका था। और जो महिला थी दोस्तों, उसने 10 दिन करीब हॉस्पिटल में स्ट्रगल किया, लेकिन वो बच नहीं पाई। और इससे भी दुखद बात यह है दोस्तों कि जो लियू जेनवे था उसका फादर भी उसके घर में ही रहता था, लेकिन उस रात वो एक नए घर में था, अपने खेत में था, तो इसलिए वो बच गया था। लेकिन दूसरे दिन जब वो अपने घर में आया तो उसका पूरा परिवार उसके आंखों के सामने उसके उनके मतलब डेड बॉडीज पड़े हुए थे। तो उस आदमी की लाइफ के बारे में आप थोड़ा सोचिए कैसा लगेगा उसको। उसका पूरा परिवार एक रात में ख़त्म हो गया इस साइको आदमी की वजह से। अपने क्राइम्स को छुपाने के लिए ये इतना दिमाग लगाता था कि ये अपना जो हथियार है, जिस हथियार से वो खून करता, वो भी वो विक्टिम्स के घर से ही लेता। कोई भी नुकीली चीज़, रॉड वगैरह या हैमर, इस तरह का वो यूज़ करता था। और पूरा ये जो हत्याकांड होने के बाद उन सब चीज़ों को या तो नदी में फेंक देता या कहीं आइसोलेटेड प्लेस में गाड़ देता। उसके बाद वो क्या करता दोस्तों, मतलब एकदम वो साइकोपैथ था, वो उस घर को पूरी तरह साफ करता, जैसे कि मैंने आपको बताया। और वो जो कपड़े पहन के आया था और हैंड ग्लव्स वगैरह, वो विक्टिम्स के घर में ही छोड़ देता और विक्टिम्स का ही कोई कपड़ा पहनकर वो चला जाता। फिर जो दूसरे घर में वो अटैक करता तो वहाँ पर ये वाले कपड़े खोल देता और वहाँ से कोई नए कपड़े पहनकर चला जाता। अब दोस्तों इतने सारे खून हो गए थे तो चाइना की पुलिस को ये पक्का हो गया था कि कोई ना कोई serial killer ये हिनान प्रोविंस में मेन हुआ था और भी दो तीन प्रोविंस में थोड़े बहुत खून हुए थे। तो सभी के सभी पुलिस वालों को पता चल गया था कि यहाँ पे एक serial killer, एक डेडली किलर एक्टिव है। और बहुत लोगों ने, उस प्रेग्नेंट महिला ने भी विवरण तो दिया ही था, तो पुलिस के पास एक रफ स्केच तो था ही कि ये आदमी कौन है। तो चार प्रोविंसेस में, मतलब अब देखा जाए तो चार स्टेट्स में ये आदमी एक वांटेड आदमी था। अब ये दिन था दोस्तों नवंबर थर्ड 2003। एक एंटरटेनमेंट हाउस में, मतलब एक क्लब में पुलिस एक रूटीन रेड मारती है, वहाँ पर कोई इलीगल एक्टिविटीज हो रही है क्या। तो उसी बार में ये Yang Xinhai भी था। तो पुलिस ने उसको तुरंत पहचान लिया। वो भागने की कोशिश कर रहा था, अजीबोगरीब बिहेव करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन पुलिस ने उसको अरेस्ट कर लिया और फिर थाने लेके आए। अब दोस्तों थाने लाकर पुलिस ने उसको पूछा कि क्या ये सब मर्डर्स तुमने किया है, तुम तो वांटेड हो। ये बचने की कोशिश कर रहा था, लेकिन बाद में जो सबूत पुलिस के पास थे वो बहुत ही ज़्यादा पक्के थे, तो इसको पुलिस के सामने हार माननी पड़ी और इसने कन्फेस किया कि इसने 67 मर्डर्स किए हैं। और ये सुनकर पुलिस वालों के होश उड़ गए, क्योंकि इतने सारे मर्डर्स तो रिपोर्ट भी नहीं हुए थे दोस्तों, उससे काफ़ी कम हुए थे। तो इतने सारे मर्डर्स सुनकर पुलिस वालों के होश उड़ गए थे। मर्डर्स करते वक्त इसने काफ़ी चालाकी की थी, बचने की, सबूत मिटाने की, लेकिन ये अपना डीएनए तो नहीं मिटा पाया, क्योंकि जब ये विक्टिम्स का आरएपी करता तो वो लोग भी बचने की कोशिश करते, इसको मारते या नाखून मारते, तो नाखूनों में इसके स्किन के पीसेस आ जाते या फिर कोई अलग खून वगैरह। तो उससे पुलिस को किलर का डीएनए तो पहले ही मिल चुका था। और जब ये अरेस्ट हुआ तब इसका डीएनए लिया गया, और जब वो दोनों डीएनए मैच हुआ और जब वो दोनों डीएनए को मैच किया गया तब वो पूरा एक हंड्रेड परसेंट मैच था, यानी कि कोई शक ही नहीं था कि ये वो serial killer नहीं है। लेकिन दोस्तों इसने मेरे ख्याल से एक ही अच्छा काम किया कि इसने अपने जो फेथ है वो कबूल कर लिया, वरना तो कई किलर्स ऐसे हैं और कई क्रिमिनल्स ऐसे हैं जिनके सामने अगर पक्के सबूत भी रखे जाए फिर भी वो नहीं मानते कि उन्होंने ही वो खून किया है। ऐसे कई सारे थे, जैसे जॉन वेन गेसी, जिसने आखिरी दम तक ये नहीं माना कि उसने ये सब खून किए हैं, लेकिन इसने अपना फेथ मान लिया और किसी भी तरह का अपील करने से मना कर दिया। दोस्तों 14 फरवरी 2004 को उसको उसके जेल के सेल से लाया गया और एक जगह पर एक दीवार के सामने उसको बोला कि दीवार की तरफ मुंह करके वो नील डाउन करे। उसने नील डाउन किया और पीछे से एक फायरिंग स्क्वाड ने इसके सर पर गोली मारकर इसको मौत की सजा दे दी। तो इस तरह से दोस्तों चाइना के सबसे प्रोलिफिक serial killer का अंत हो गया और उसके साथ उसके crime स्प्री का भी। लेकिन दोस्तों मेरे मन में भी आया था और आपके मन में भी जरूर आ रहा होगा, क्या रीजन क्या था कि इसने इतने सारे खून कर दिए, क्या रीजन था कि ये एक serial killer बन गया।
क्योंकि हाँ ये गरीब था लेकिन इसके पेरेंट्स अच्छे थे और ये स्कूल वगैरह भी जाता था, तो इस तरह की लाइफ तो बहुत सारे लोगों की होगी, तो हर कोई तो किलर नहीं बनता, तो ये क्यों ऐसा बन गया। अब इस चीज़ के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है क्योंकि इसके बचपन के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मुझे मिले नहीं, लेकिन बस इसके रिश्तेदारों ने, जो कि आज भी ज़िंदा है, उन्होंने कहा कि ये बचपन से ही काफ़ी वियर्ड लड़का था और ये बहुत ही बड़ा इंट्रोवर्ट था, ये किसी से बात बात नहीं करता था और थोड़ा सा अजीब सा था। और मैंने आपको बताया ही था कि ये एक अपनी ही दुनिया में खोया रहता था और उस डायरी में अपना एक वर्ल्ड क्रिएट करता रहता था। इसके मरने से पहले इसका एक इंटरव्यू लिया गया था और इस इंटरव्यू में उसने एक बहुत ही खतरनाक स्टेटमेंट दिया था। वो स्टेटमेंट इंग्लिश में मैं आपको अभी पढ़ के बताता हूँ। When I kill people I had a desire, this inspired me to kill more. I don't care whether they deserve to live or not, it is none of my concern. I have no desire to be part of this society, society is not my concern. तो इस तरह का उसने कहा था, यानी कि उसको इस दुनिया में, इस सोसाइटी में शायद रहना ही नहीं था। वो इतना हेट करता था इस सोसाइटी में और वो एक रिमोर्सलेस किलर था जो वो इन विक्टिम्स को तकलीफ पहुंचा रहा था, तो उसको कुछ भी फील नहीं होता था। और ज़्यादातर सीरियल किलर्स दोस्तों ऐसे ही होते हैं। तो दोस्तों यही कहानी थी आज की, थोड़ी सी शॉर्ट है, लेकिन जल्द एक और इसी तरह की इंटरेस्टिंग कहानी लेके आऊँगा। Till then thank you so much.